मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपा तमहं वंदे श्रीगुरुदीनतारिणम्। हरे कृष्णा। तो आप सबका शनिवार के साप्ताहिक कार्यक्रम में भगवत कथा के हार्दिक स्वागत है। तो आज जैसे प्रभु जी ने बताया, हम श्री जगन्नाथ जी की महिमा के बारे में चर्चा करेंगे। श्री जगन्नाथ बलदेव जी, सुभद्रा महारानी और श्री सुदर्शन जी हमारे बीच में विद्यमान हैं, तो उनके समक्ष उनका गुणगान करने का हम कुछ प्रयास करेंगे, उनके आशीर्वाद की याचना करते हुए उनकी प्रसन्नता के लिए। जैसे हम पिछली बार चर्चा कर रहे थे कि श्री जगन्नाथ जी जो हैं कलयुग के लिए विशेष अवतार हैं, सबसे सरल सेवा स्वीकार करने वाले और सबसे आ, सरलता से भक्तों से प्रसन्न हो जाने वाले और भक्तों के साथ आदान प्रदान करने वाले। बिल्कुल जगन्नाथपुरी में भी मंगलवार को ही रथ यात्रा का कार्यक्रम है, मंगलवार लाखों लोग आएंगे। तो जगन्नाथ जी ऐसे भगवान हैं जो स्वयं जो है भक्तों के पास जाते हैं। नहीं तो कोई भी मंदिर में यदि देखें, जो मूर्ति की जब स्थापना हो जाती है तो उसके बाद वो वहाँ से मतलब हिलते नहीं है। मंदिर में जगन्नाथ, कोई भी मंदिर में विग्रह की स्थापना हो गई तो वह अपने एक स्थान पर ही रहते हैं। भक्तों को जाना पड़ता है दर्शन करने के लिए। भक्त नहीं जाए तो भगवान दर्शन नहीं देते। लेकिन जगन्नाथ जी का ऐसा नहीं, जगन्नाथ जी साल में एक बार बाहर आ जाते हैं। जो मंदिर कभी नहीं आएगा, जो कभी नहीं आ सकता, उसको भी रस जो है जगन्नाथ जी। और श्रील प्रभुपाद जी की कृपा से तो विश्व के हर प्रसिद्ध शहर में जगन्नाथ जी जो है सड़क पर जाकर जो है अपने आशीर्वाद की जो कहते हैं कृपा दृष्टि जो है, अमृत वृष्टि जो है भगवान की जो है वो सब भक्तों पर देखते हैं। और जगन्नाथ जी का विशेष सुंदर रूप है, बड़ी बड़ी आंखें हैं, जिससे भगवान बिल्कुल जो है भक्त कोई भी व्यक्ति कुछ भी थोड़ा सा भी कोई अच्छा कार्य करता है उसको बड़े ही बिल्कुल वो कह सकते हैं ना मैग्नीफाइंग लेंस होता है, वैसे करके देखते हैं। जगन्नाथ जी का बड़ा जो है विशेष कृपा का रूप है, भगवान की करुणा का रूप, भगवान की कृपा का विशेष रूप श्री जगन्नाथ जी का है। और भगवान जी का, जगन्नाथ जी का कोई वो क्या बोलते हैं ना आईलिड्स भी नहीं है, पलक भी नहीं झपकते हैं जगन्नाथ जी। नहीं तो कई बार वो डर लगता है कि भाई अगर हम भगवान के सामने गए, जैसे कई बार बालाजी जाओ तो कितना एक सेकंड का दर्शन मिलता है, या मतलब तो ऐसा लगता है कि कहीं अगर भगवान ने पलक झपक ली तो हमें देख ही नहीं पाएंगे और निकल गए हम आगे, हमारी सेवा में जगन्नाथ जी के सामने वो भी डर नहीं है। बड़ी बड़ी आंखें हैं, चारों तरफ देख रहे हैं और कुछ कोई मिस नहीं कर सकता जगन्नाथ जी को। इसलिए जगन्नाथ जी का जो है विशेष जो है कलयुग के लिए कृपा का अवतार है। तो हम पिछली बार चर्चा कर रहे थे कि कई <clears throat> शास्त्रों में वर्णन है श्री जगन्नाथ जी और श्री जगन्नाथपुरी क्षेत्र के विषय में। हम चर्चा कर रहे थे हैं स्कंद पुराण के जो है एक भाग में, जहाँ पर जो है पुरुषोत्तम महात्म्य में, जहाँ पर वर्णन गया है किस प्रकार से जगन्नाथ जी का प्राकट्य हुआ, तो वह मैं संक्षिप्त में दोहराना चाहूँगा। ये चर्चा हो रही थी, जैमिनी ऋषि अपने साधुओं से चर्चा कर रहे थे और सृष्टि का निर्माण क्या हुआ उस प्रकार से वो चर्चा करने के पश्चात चर्चा हुई, ब्रह्मा जी ने दोबारा सृष्टि का निर्माण किया, सब इंग्रेडिएंट्स को लेके बनाया इंजीनियर हमारे, और उन्होंने देखा कि यहाँ तो बहुत कष्ट है। तो वह भगवान के पास, भगवान ने कहा कोई बात नहीं, मेरा एक एम्बेसी है इस जगत में, जहाँ पर आप जाइए, जहाँ पर कोई कष्ट नहीं, कोई दुख नहीं। और तुरंत ब्रह्मा जी भाग कर आए और वहाँ रोहिणी कुंड का दर्शन किया और देखा कि कौवा एकदम गरुड़ बन गया, उसको पानी को, उसको जो है कौवा भगवान के धाम चला गया केवल उस जल को स्पर्श करने से। और फिर वहाँ पर यमराज जी भी आए, बोले अरे यहाँ तो हमारा धंधा पानी नहीं चलेगा, यहाँ तो सब भगवत धाम चले जाएंगे। तो दोनों ने मिल के प्रार्थना किया। लक्ष्मी जी वहाँ प्रकट होती हैं और पुरुषोत्तम क्षेत्र का महात्म्य बताती हैं कि भाई ये तो मेरा धाम है, यहाँ पर तो कोई आपका जो लॉज, जो कर्म है, जो नियम है वो पालन नहीं होते, यहाँ हमारे आध्यात्मिक जगत के नियम पालन होते हैं, तो इसलिए यहाँ पर आपका कुछ नहीं चलेगा। और यमराज जी लक्ष्मी जी से निवेदन करते हैं कुछ और इसकी महिमा बताइए। तो लक्ष्मी जी मार्कंडेय ऋषि की जो है कथा बताते हैं। करारविंदे पदारविंदम मुखारविंदे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि। इस श्लोक के बारे में हमने चर्चा किया है। और तत्पश्चात भगवान शंकर की आराधना करते हैं ब्रह्मा जी और यमराज जी, और उनकी पूजा अर्चना करते हैं। और उसके पश्चात लक्ष्मी जी कहते हैं कि एक समय आएगा जब इंद्रद्युम्न महाराज आएंगे तो ब्रह्मा जी आप थोड़ा उनका हेल्प कर देना। तो तब ऋषि मुनि पूछते हैं कि इंद्रदेव, thank you प्रभु, कि ये कौन है भाई? इंद्रद्युम्न महाराज महात्मा लोग पूछते हैं तो बताते हैं कि अवंती के प्रदेश के, उज्जैन के आसपास के वहाँ के राजा हैं। बड़े संतुष्ट थे, लेकिन एक हृदय में इच्छा थी कि एक ऐसा स्थान, एक ऐसे देव के दर्शन हो जाए जिसके दर्शन करने के अलावा और कुछ जीवन में प्राप्त करने की इच्छा ना रह जाए। तो वह उनके मुख्यमंत्री के भाई विद्यापति जी सर्च पे चले गए और वह आते हैं नीलाद्री स्थान पर जो है नीलकंदर में नीली गुफा के अंदर नील माधव का दर्शन करते हैं और लौटकर तुरंत राजा के पास जाते हैं कि ऐसा दुर्लभ दर्शन जिसका दर्शन करने के बाद और कुछ देखने की आवश्यकता नहीं और केवल भव बंधन से मुक्ति हो सकती है। तो इस प्रकार से जाते हैं और राजा नारद जी को लेकर हम चर्चा किए विस्तार से, उनकी यात्रा को पूरा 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 राज्य को ऑलमोस्ट लेके चलते हैं, सबको निमंत्रण था। तो सब लोग आते हैं, जैसे ही वो उत्कल प्रदेश में पहुंचते हैं वहाँ के राजा से उनका आतिथ्य करते हैं और वहाँ के राजा बताते हैं कि थोड़ा एक अपशगुन है, एक बुरी खबर है कि एक वो साइक्लोन आया, अभी जो भी अभी भी चल रहा है कुछ साइक्लोन, तो उस समय भी एक साइक्लोन आया और नील माधव तो लुप्त हो गए हैं। तो पूरा उत्साह डाउन, लेकिन गुरुजी के पास गए, नारद जी ने समझाया कोई बात नहीं, प्रयास करते हैं। तो इस प्रकार से काफ़ी प्रयास करने के बाद भगवान शंकर से आराधना करते हैं, भगवान शंकर मार्गदर्शन देते हैं, हजार अश्वमेध यज्ञ करते हैं, नरसिंह देव के मंदिर की स्थापना करते हैं इंद्रद्युम्न महाराज, और फिर जाकर जो है तीन लकड़ी के विशाल जो है भाग, टहनी स्टेम जो है समुद्र से तैरती हुई वहाँ बिल्कुल दिव्य प्रकाश प्रकाशित और दिव्य सुगंध उस जो है लकड़ी के भाग से आ रही थी और उससे जो है जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा महारानी के विग्रह को जो है विश्वकर्मा जी बनाते हैं। और फिर हमने उसके बाद चर्चा किया कि ये विशेष रूप क्यों, इसमें तो बड़ी बड़ी आंखें हैं और हाथ ऐसे सिकड़े हुए हैं और पैर दिखाई नहीं देते हैं। तो फिर हमने चर्चा किया कि किस प्रकार नारद मुनि बताते हैं कि एक बार वो द्वारका में गए और द्वारका में जब सब रानियाँ थी वो चर्चा कर रही थी कि केवल कि कृष्ण रहते हमारे साथ हैं लेकिन चिंतन ब्रज का ही करते रहते हैं, राधे राधे बोलते रहते हैं, कभी गोपियों का नाम लेते हैं, कभी गोपों का नाम लेते हैं, तो ये क्या ब्रज है। तो उन सब ने एक कथा का आयोजन किया जिसमें वक्ता थी रोहिणी देवी, क्योंकि उन्होंने ब्रज में भी रही थी रोहिणी देवी। तो रोहिणी देवी विस्तार से कथा सुनाती हैं, लेकिन उस ब्रज की कथा को सुनकर श्री बलराम जी, श्री कृष्ण जब सुनते हैं तो पूरे भाव विभोर हो जाते हैं, उनकी आंखें बड़ी हो जाती हैं, हाथ अंदर चले जाते हैं, पैर अंदर चले जाते हैं, जिस प्रकार से कछुआ के जो है अंग अंदर चले जाते हैं, तो वैसा रूप नारद मुनि ने दर्शन किया। तब नारद मुनि कहते हैं कि इस रूप में भगवान आप सबको दर्शन दीजिए। तो ये वही रूप है जो नारद जी को सर्वप्रथम दर्शन हुए थे, कृष्ण, बलराम और उनकी बहन सुभद्रा महारानी। तो यहाँ तक हम पिछली बार चर्चा किए थे। और उसके पश्चात जब यह विग्रह प्रकट हुए, जब इस रूपों में आए तो इंद्रद्युम्न महाराज ने कहा नारद मुनि से कि चलो भाई, नारद मुनि भी सुझाव दिया कि भाई इतने भगवान स्वयं प्रकट हुए हैं, ब्रह्मा जी के पास जाते हैं और उनको आमंत्रित करते हैं एज अ पुरोहित, ताकि इसका जो है डेटी इंस्टॉलेशन के लिए ब्रह्मा जी को बुलाया जाए। तो ब्रह्मा जी के पास जब ब्रह्मा जी कुछ कथा कीर्तन में व्यस्त थे, कुछ समय के पश्चात मिले, तो जब बोले कि अभी तो इकहत्तर युग बीत चुके हैं, आप जाएंगे तो पता नहीं क्या हो गया। लेकिन इंद्र महाराज फिर थोड़ा हतोत्साहित थे, लेकिन कहा नहीं, जगन्नाथ बलभद्र सुभद्रा श्री सुदर्शन जी के विग्रह हैं, तो ब्रह्मा जी स्वयं आते हैं और इन विग्रहों का प्राण प्रतिष्ठा करते हैं। और तब ब्रह्मा जी बताते हैं कि वास्तव में बताया जाता है कि ब्रह्मा जी बताते हैं कि आज मेरा जन्मदिन है, पचासवां जन्मदिन है, और मेरे पहले पचास साल में नील माधव के रूप में भगवान की पूजा अर्चना होती है और अगले पचास वर्ष मेरे में श्री जगन्नाथ जी की अर्चना होती है। तो इसलिए ब्रह्मा जी भी बड़े प्रसन्न थे कि चलो नील माधव जाने के बाद जगन्नाथ जी के रूप में भगवान प्रकट हुए। तो इस प्रकार से हमने यहाँ तक हमने पिछली बार चर्चा की थी। और आज के सत्र में हम चर्चा करेंगे, क्योंकि अभी मंगलवार को जो है रथ यात्रा का पावन उत्सव है, तो हम दो विषयों पे आज चर्चा करेंगे। एक कि किस प्रकार से हमें अपनी तैयारी करनी है भगवान को अपने हृदय में स्वीकार करने के लिए। श्री चैतन्य महाप्रभु जो कि भगवान श्री कृष्ण के अवतार हैं, उन्होंने गुंडीचा मार्जन जो कि सोमवार को बड़ा सुंदर पर्व है, उसके माध्यम से हमें सिखाया कि कैसे हम अपने हृदय में ठाकुर जी को विराजमान कर सकते हैं। और दूसरा प्रसंग जो हम चर्चा करेंगे वो है जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा सुदर्शन महारानी का जो ये रथ यात्रा है, इसके पीछे का गूढ़ रहस्य क्या है, भाव क्या है। तो वास्तव में मैं ये बहुत ही जो गूढ़ रहस्य है जगन्नाथ जी के रथ यात्रा का, बहुत ही उच्च कोटि का, यानी एक कह सकते हैं जैसे पीएचडी का विषय वस्तु है। पीएचडी अर्थात बहुत ही उच्च कोटि का विषय है, तो हमारी योग्यता नहीं इस विषय में चर्चा करने की, लेकिन ये पर्व का महोत्सव है, रथ यात्रा का महोत्सव है, तो जो हमने आचार्यों से सुना है उसको हम थोड़ा सा दोहराने का प्रयास करेंगे। तो ये बड़ा ही गूढ़ विषय है, रहस्य का विषय है। इसमें यदि किसी को ऐसा लगे कि कोई बात समझ में नहीं आ रही है तो कोई बात नहीं, चिंता की बात करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये थोड़ा सा गूढ़ विषय है। लेकिन हम जगन्नाथ जी से प्रार्थना करते हैं, उनसी प्रसन्नता के लिए हम इस विषय में बिल्कुल संक्षिप्त में चर्चा करेंगे। परम पूज्य श्रील गौर गोविंद महाराज जी द्वारा एक पुस्तक लिखी गई है, द एम्बार्कमेंट ऑफ सेपरेशन, उसमें ये प्रसंग बड़े ही विस्तार से वर्णन किया गया है।
तो उनके चरणों में भी प्रार्थना करके और श्री जगन्नाथ बलभद्र सुभद्रा महारानी के चरणों में प्रार्थना करके इस कथा को आरंभ करेंगे। जय श्री श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी की, श्री सुदर्शन जी महाराज की, श्री प्रभुपाद की। क्योंकि प्रभुपाद की ही कृपा से जगन्नाथ जी जो है संपूर्ण विश्व को पता चले। नहीं तो जगन्नाथ जी एक दिन श्री कृष्ण से उन भगवान का नाम जगन्नाथ था, लेकिन उड़िया नाथ और बंगाल के ही नाथ थे। अधिकांशतः उड़िया, उड़ीसा और बंगाल के बाहर किसी को भी, हम में से भी अधिकांशतः लोगों को इस्कॉन में आने से पहले कितने लोगों को जगन्नाथ जी के बारे में मालूम था? बहुत कम लोग हैं, गिने चुने लोग हैं जिनको इस्कॉन में आने से पूर्व जगन्नाथ जी के बारे में मालूम था। तो श्रील प्रभुपाद जी की कृपा से ही जगन्नाथ जी जो हैं वास्तव में एक तरह से उनका नाम सार्थक हो गया। नहीं, वैसे तो भगवान का नाम नहीं केवल यहाँ नहीं, वो तो पूरे ब्रह्मांड में जगन्नाथ जी जाने जाते हैं। जगन्नाथपुरी में आज भी कहा जाता है कि रात्रि के समय देवतागण आते हैं और जगन्नाथ जी की पूजा करते हैं। तो दिन में मनुष्य लोग करते हैं और रात्रि के समय देवतागण आके उनकी पूजा वंदना करते हैं। लेकिन प्रभुपाद जी की कृपा से इस भौतिक जगत में भी जगन्नाथ जी सब जगह प्रसिद्ध हो गए। भगवान श्री कृष्ण जब प्रकट हुए श्री वृंदावन में, तो उन्होंने बहुत जो है अपने भक्तों को आनंद प्रदान करने वाली दिव्य लीलाएं की। वास्तव में जो भी अलग-अलग भगवान के अवतार होते हैं वो एक प्रकार के भक्तों को आकर्षित करने के लिए। कुछ भक्त होते हैं जो कि बिल्कुल मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जी की लीलाओं से आकर्षित होते हैं। अलग कुछ लोग ऐसे भी भक्त हैं जो बोलते हैं कि हमें तो भाई हमारे फेवरेट भगवान तो नरसिंह देव हैं, जो शक्तिशाली हैं। तो इस प्रकार से सब भगवान, अलग-अलग भगवान अलग-अलग भक्तों को प्रसन्न करने के लिए, आकर्षित करने के लिए अलग-अलग रूपों में प्रकट होते हैं। उसी प्रकार से भगवान श्री कृष्ण, पूर्ण पुरुषोत्तम श्री कृष्ण अपने भक्तों को केवल आनंद मात्र देने के लिए लीलाएं, विभिन्न लीलाएं, बाल्य लीलाएं करते हैं। ऐसा कोई विशेष शक्ति का प्रदर्शन इत्यादि नहीं करके वृंदावन में एक सामान्य बालक की लीलाएं भगवान श्री ब्रजभूमि में करते हैं। अपने गोपाओं के साथ खेलेंगे, कुश्ती खेलेंगे, कई बार कुश्ती में हार भी जाएंगे। सुबल इत्यादि भगवान के, श्रीदामा इत्यादि को भगवान उठाकर कंधे पर घूमेंगे। अभी कोई अन्य धर्म के व्यक्ति तो इस बात को समझ ही नहीं सकते कि अधिकांशतः उनका भगवान की जो अंडरस्टैंडिंग है, जो जो समझ है, वो है कि भगवान सृष्टि के निर्माता हैं, नियंता हैं, या सृष्टि का संहार करने वाले हैं, या फिर हमें दंड देने वाले हैं। लेकिन वैदिक संस्कृति में, वैदिक सिद्धांत में भगवान का क्या रूप है, उनकी क्या इच्छाएँ हैं, वो किस प्रकार से अपने भक्तों के साथ आदान प्रदान करते हैं और क्या वास्तव में शुद्ध भक्ति है। केवल भगवान से मांगना ही नहीं, उनको प्रसन्न करना, ये भक्ति की पराकाष्ठा है। ये कहीं अन्य स्थान पे नहीं मिलता, केवल शुद्ध भक्ति श्रीमद् भागवत और अन्य वैदिक ग्रंथों में बताया जाता है। तो ब्रजभूमि वो स्थान है जहाँ पर भगवान के सबसे उच्च श्रेणी के भक्त, जिनका एकमात्र लक्ष्य उद्देश्य है कैसे भगवान को प्रसन्न करना, और कोई हेतु नहीं, ना ही कोई इच्छा कि हमारा हृदय का शुद्धिकरण हो जाए, हमें आनंद मिले, हमारे को कुछ प्राप्त हो, ये कहीं भाव दूर दूर तक ब्रजभूमि में दिखाई नहीं देता। कोई भी भक्त ब्रज का यह विचार नहीं करता कि मेरे को इसमें लाभ क्या होगा। अन्यथा भौतिक जगत का जो एक क्या बोलते हैं प्रिंसिपल क्या होता है, सब लोग के एक महीने what is in for me, इसमें मेरे लिए क्या है। तो यह भाव ब्रज से परे है। इसलिए ये सिद्धांत जो हम चर्चा करने जा रहे हैं बड़ा कठिन है ब्रज की भक्ति समझना, क्योंकि हमारा अनुभव केवल हर समय यही रहा है कि भैया इसमें मुझे क्या मिलेगा, और कोई ऐसा जगत है जहां पर कह सकें कि भगवान इससे प्रसन्न होंगे, इसके आधार पर पूरा जीवन कार्यान्वित हो रहा है। तो ये समझना हमारे दिमाग में नहीं आता है, नहीं, बड़ा मुश्किल है समझना कि कोई ऐसा भी जीवन हो सकता है कि किसी और की प्रसन्नता के लिए अपना सब कार्य करें। अरे यार, अपने बारे में सोचना ही नहीं, अपनी खुशी के बारे में सोचना ही नहीं, तो ये बड़ा कठिन है समझना हम सबके लिए। इसलिए ये बड़ा सिद्धांत बड़ा गूढ़ है जो ब्रज की भक्ति जो हम चर्चा करने जा रहे हैं। और सब गोपियों के साथ प्रसन्न, जो गोपियों के प्राणनाथ श्री कृष्ण, जो सब कुछ अपना श्री कृष्ण की प्रसन्नता के लिए जो लगा देती हैं। और इस प्रकार की दिव्य लीलाएं भगवान श्री कृष्ण ने करीब दस वर्ष सात महीने ब्रजभूमि में किए। उसके पश्चात भगवान अक्रूर जी के माध्यम से मथुरा में गए, वहाँ पर करीब सत्रह वर्ष वहाँ पर रहे। और जब भगवान श्री कृष्ण अट्ठाईस वर्ष के हुए तब लीला के माध्यम से भगवान द्वारकाधीश के रूप में द्वारका में रहे और करीब सौ वर्ष वहाँ पर लीलाएं की। और उन सौ वर्षों में ब्रजवासी गण जो हैं भगवान के इस प्रेम के विरह में जलते रहे, धीरे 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 जलते रहे। जो अग्नि होती है वो तुरंत जला देती है, नहीं ग्रेड वन ग्रेड टू क्या होता है, ऐसा कुछ तो ग्रेड फाइव का जल गए। लेकिन जो विरह की अग्नि थी वो धीरे धीरे हर रोज उन ब्रज के भक्तों को जला रही थी। एक्चुअली वास्तव में यशोदा मैया रोज श्री कृष्ण आएंगे ये कहकर गए थे, इस आशा से रोज उनके लिए मक्खन बनाना, रोज मिठाई बनाना, सूर्योदय से सूर्यास्त तक राह देखनी कि कृष्ण आज आएंगे, और फिर उसको फेंक देना रात को, और फिर वापस सुबह बनाना कि कृष्ण शायद आज आए, तो उनके पास उसके लिए कुछ भोजन होना चाहिए थी। अश्रु धारा निरंतर बहा करती थी। एक ऐसा वर्णन किया गया था कि जब उद्धव जी आए थे ब्रज में, तब उन्होंने कुछ गोपियों से पूछा था कि नंद भवन कहाँ है, नंद बाबा का घर कहाँ है। तो उन्होंने कहा था कि ये जो दो धाराएं जा रही हैं, जो एक जल की धारा और एक जो दूध की धारा जा रही है, इसके पीछे पीछे चले जाओ तो आप नंद भवन पहुंच जाओगे। तो बोले ये है क्या? बोले ये नंद और यशोदा मैया के अश्रु की धारा है, और दूध जो उनके वात्सल्य से जो निकल रहा है स्तनों से, वो दूध की वो धारा है। तो यह धारा को पहुंच जाओगे। तो इस प्रकार से जो है उनका, क्योंकि जितना आसक्ति होता है, जितना प्रेम होता है, उतना ही विरह की वेदना तेज होती है। नहीं, इस भौतिक जगत में भी यदि हमें किसी वस्तु से आसक्ति है, किसी व्यक्ति से कुछ आसक्ति है, जब वह चला जाता है या हमसे कुछ छीन ली जाती है चीज या वस्तु, यदि हमें फोन या किसी भी वस्तु से बहुत आसक्ति है, जितनी आसक्ति होगी जब वो चीज छीन ली जाएगी उतना ही कष्ट होगा। लेकिन यहाँ आध्यात्मिक प्रेम की बात हो रही है, एक भौतिक विरह नहीं है ये। ये एक आध्यात्मिक भावनाएं हैं जिनकी हम चर्चा कर रहे हैं यहाँ पर ब्रजवासियों का। इस भौतिक जगत में तो समय के साथ व्यक्ति भूल जाते हैं हम। कोई हमारा प्रिय भी हो यदि चले जाएं तो कुछ वर्षों में हम उनको भूल जा सकते, भूल जाते हैं। ये स्वाभाविक है, अपने अपने कार्यों में सब व्यस्त हो जाते हैं। लेकिन यहाँ श्री ब्रजभूमि में सौ वर्ष होने के पश्चात भी हर रोज गोपियाँ श्री कृष्ण के बारे में चर्चा करती हैं, कृष्ण के विरह में जलती रहती हैं। और गोपगण भी इतना उन्मत्त थे कृष्ण के साथ कि कृष्ण के स्मरण में कृष्ण के साथ खेलना, कि कृष्ण के साथ ऐसा करते थे, यहाँ घूमते थे, कृष्ण के साथ ऐसा खेलते थे कि उनको प्रायः ये भ्रम हुआ करता था कि कृष्ण हमारे साथ खेल रहे हैं अभी। मतलब आप समझने का प्रयास करना है हमें कि कृष्ण नहीं है उनके साथ, लेकिन उनका चिंतन इतना गाढ़ा है कि उनको ऐसा प्रतीत होता था कि कृष्ण हमारे साथ है और हम कृष्ण के साथ खेल रहे हैं, हालाँकि कृष्ण वहाँ नहीं है। यह उन ब्रज और शास्त्र वर्णन करते हैं कि ब्रज के जो वृक्ष थे उन्हें भी इतना प्रेम था श्री कृष्ण से, पशु पक्षी वृक्ष इत्यादि भी, कि वह विरह की जो ताप था उससे वो जल के सूख जाते, लेकिन वो क्यों बचे हुए थे? क्योंकि गोपियों का विरह से जो अश्रु आ रहे थे उससे वो सींचे जा रहे थे, वो जल के सींचे जाने से वो बचे हुए थे, अन्यथा वह सब ब्रज के मुरझा जाते। हम्म। और भगवान श्री कृष्ण ने बीच में उद्धव जी को भेजा था एक बार कि जाइए और आप माता पिता मेरे और गोपियों को मेरा संदेश दीजिए। और माता पिता के बारे में तो उन्होंने कहा क्या कि माता पिता का तो आप अपने ज्ञान के द्वारा समझाने का प्रयास कीजिए, लेकिन गोपियों को आप अपना प्रयास मत करना ज्ञान समझाने का। ये मैं जो चिट्ठी दे रहा हूँ ये पढ़ लेना, ये मेरा संदेश केवल आप पढ़ देना। तो ब्रज में तो कहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण ने उद्धव जी को टीचर के रूप में भेजा था, शिक्षक के रूप में, लेकिन वो एक क्या बोलते हैं स्टूडेंट बन के वापस आए थे। क्योंकि उद्धव जी कोई साधारण व्यक्ति नहीं थे, भगवान श्री कृष्ण के परम मित्र, हमेशा जो है भगवान के साथ रहते थे, उनके कज़न ही थे। और उनका स्कूलिंग भी मतलब बम्बई नहीं, भारत ही नहीं, पूरे ब्रह्मांड के जो सबसे टॉप स्कूल है बृहस्पति जी का, जो कि देवताओं के गुरु हैं, उनका जो इंस्टीट्यूट है वहाँ से उनकी स्कूलिंग हुई थी। तो मतलब वहाँ के भी वो टॉपर थे, बृहस्पति जी के पर्सनल शिष्य थे और उसमें भी वो टॉपर थे, मतलब gold medalist in the best school in the universe. मतलब वह उनका ज्ञान का क्या बोलते हैं नॉलेज, नॉलेज का उनका लेवल था। मतलब बहुत सारी मल्टीपल पीएचडीज की हुई होंगी, जो भी उनकी जो सब पारंगत थे सब में, और इसलिए भगवान ने उनको भेजा था। लेकिन ब्रज का जो प्रेम था वो इस ज्ञान की सीमा से परे था, उस इस सब वेदों से भी के भी ज्ञान से परे श्री ब्रज का प्रेम था। तो उद्धव जी जब वहाँ गए तो, तो सिखाने के लिए गए थे, लेकिन जब लौट कर आए तो शिष्य के रूप में लौट कर आए। ब्रज में तो कहते हैं भाई ऊधो शुद्ध हो गयो ब्रज गोपिन के बोल, बजाए ज्ञान की दुंदुभी बजत प्रेम की ढोल। वहाँ वो ज्ञान की डुंडुभी बजाने गए थे, वो डमरू छोटा बजाने गए थे, लेकिन वहाँ तो प्रेम का ढोल बज रहा था, तो ढोल के सामने डुंडुभी कहाँ चलेगी। तो ये है ब्रज का प्रेम। तो भगवान का यही एक इच्छा थी, भेजने का एक उद्देश्य भगवान श्री कृष्ण का था कि, कि उद्धव जी को भी समझे कि भैया ये जो मैंने ज्ञान अर्जन किया है, जो ब्रज का जो प्रेम है, इससे कहीं ऊपर है। तो ये सिखाने के लिए ही जो है बृहस्पति जी के स्कूल से भी ऊपर Vrindavan institute of higher education है, वी आई एच ई। ये भगवान बताना चाह रहे थे कि ये ब्रज का जो ज्ञान है आपके उससे भी परे है। Best school of the universe भी पढ़ने के बावजूद भी वी आई एच ई में एडमिशन लेना पड़ा उनको। इस प्रकार से जो है, और अंत में जब वो लौट कर आए तो वहाँ वो प्रार्थना कर रहे थे आने से पूर्व। बड़ा सुंदर भागवत में वर्णन है कि मेरी ये इच्छा कर रही है कि मैं वास्तव में, भागवत बड़ा सुंदर वर्णन किया है श्लोकों में कि मेरी यहाँ इच्छा है कि मैं एक घास के रूप में जमुना जी के तट पे रहूं, ताकि जब ब्रजवासी उस पर चलें तो उनकी चरण रज मेरे सिर पर चले। अभी कोई बाहर के व्यक्ति को हम ये बताएं कि भाई इतना सारा मल्टीपल पीएचडीज करने के बाद पास आउट व्यक्ति कह रहा है कि मुझे घास का तिनका बनना है वृंदावन में। बोले अरे यार कोई एस्पिरेशन ही नहीं है, इतना बड़ा कुछ तो तुम मल्टीपल पीएचडीज के बाद कुछ तो बड़ा जॉब का कामना करना चाहिए, कोई इच्छा करनी चाहिए कि मैं बड़ा कुछ, कुछ लैब में लग जाऊं या कुछ बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी में लग जाऊं या कुछ सीईओ बन जाऊं या कुछ करूं। लेकिन ये उनकी क्या बोलते हैं अभिलाषा है कि मैं ब्रज में घास का तिनका बन जाऊं। अब इसको कैसे समझा जा सकता है? नहीं, इसलिए मैं कह रहा था कि थोड़ा विषय कठिन है, हम लोगों को शायद ना समझ आए, बट ये वास्तविकता ब्रज के प्रेम की है कि वो सब कुछ होने के बाद वो व्यक्ति कह रहे हैं कि मुझे घास का तिनका बनना है। And that is the highest, ये सर्वोपरि है वास्तव में। तो ये समझा रहे थे। और भगवान श्री कृष्ण भी भक्तों के साथ आदान प्रदान करने में ब्रज में फेल हो जाते हैं। वैसे भगवत गीता में तो भगवान कहते हैं ना, ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम तथैव भजाम्यहम्, कि जो जैसे मेरी तरफ आता है मैं उसी के साथ, उसके साथ, उसी के अनुसार उसके साथ आदान प्रदान करता हूँ। लेकिन कविराज गोस्वामी चैतन्य चरितामृत में वर्णन करते हैं हम्म, कि भगवान भी ब्रज की भक्तों का, ब्रज के खासकर गोपी गणाओं और श्रीमती राधा रानी के प्रेम के साथ आदान प्रदान करने की क्षमता नहीं रखते। सही प्रतिज्ञा भंग होइला गोपीर भजने। कविराज गोस्वामी कहते हैं कि ये भगवान की जो प्रतिज्ञा थी ये यथा माम प्रपद्यन्ते, वो भंग हो गई। सही प्रतिज्ञा भंग होइला गोपीर भजने। तहाते प्रमाण कृष्ण श्री मुख वचने। भगवान भागवत में स्वयं कहते हैं, न पारे हम कि एक ब्रह्मा जी के एक जीवन काल में भी हे गोपी गणों, मैं आपके प्रेम का क्या बोलते हैं उसको ऋण नहीं चुका सकता। तो ये भगवान भी असमर्थ हैं इन गोपी गणों के प्रेम के साथ आदान प्रदान करने में। तो हम उस प्रेम को समझने का प्रयास कर रहे हैं जिनको भगवान श्री कृष्ण भी नहीं समझ पा रहे हैं, जिनके साथ भगवान भी रेसिप्रोकेट करने की क्षमता नहीं रखती, वो प्रेम जिसको उद्धव जी भी समझ नहीं पा रहे। तो उस प्रेम की बात हम करने जा रहे हैं। और ये जो प्रेम का जो भाव होता है, ये प्रेम बड़ा विचित्र है भगवान का प्रेम। भगवत प्रेम का भाव ऐसा है कि जिस व्यक्ति में वह प्रेम रहता है वो बड़ा नम्रत हो जाता है और उसको छुपा के रखता है इस भगवत प्रेम को। ये बड़ा एक विशेष गुण है भगवत प्रेम का। नहीं तो इस भौतिक जगत में लोगों के पास कोई चीज़ होती है, थोड़ी भी होती है तो ज़्यादा दिखाना चाहते हैं। चार होगा तो आठ दिखाएंगे और ये और बढ़िया और बढ़िया, शोबाजी हर चीज़ इस भौतिक जगत में ऐसे ही है, इस शोबाजी करना, दिखाना। लेकिन भगवत प्रेम बिल्कुल उल्टा ही है, बिल्कुल छुपा के रखते हैं भक्त लोग, तो पता ही नहीं चलता। तो ब्रज गोपियां देखने में बिल्कुल साधारण गोपियां हैं, क्या करती हैं, गायें चराने में मदद करती हैं, दूध निकालती हैं, दही मक्खन बांटती हैं। तो कौन उनको समझेगा कि ऐसा नहीं कि कुछ भी एकदम जटाएं रखी हुई हैं, दाढ़ी बढ़ाई हुई है, भगवे कपड़े पहने, ये नहीं, साधारण ब्रज गोपियां हैं। लेकिन जो प्रेम है वो सर्वोपरि प्रेम उनका है। तो पिछली बार हमने चर्चा की थी एक लीला की, जब भगवान श्री कृष्ण द्वारका में थे और सब गोपियां, सब रानियां चर्चा कर रही थी कि भाई भगवान तो राधा रानी का ही नाम लेते हैं और ब्रज की गोपियों का ही नाम। तो एक और लीला आज हम चर्चा करेंगे। भगवान श्री कृष्ण द्वारका में थे और जैसे हमने पिछली बार भी चर्चा किया था कि ब्रज का ही चिंतन करते रहते थे। हमने उदाहरण दिया था बिंब और प्रतिबिंब का। जिस प्रकार से फल को यदि हम आईने में देखें तो उसकी रिफ्लेक्शन दिखाई देती है और रिफ्लेक्शन को देखते हैं तो, तो फल की याद आती है, लेकिन फल को देख के रिफ्लेक्शन की याद नहीं आती। आपके साथ में आम है तो आपको मिरर में आम की याद नहीं आएगी। उसी प्रकार से वृंदावन वो फल के समान है और द्वारका और मथुरा वो प्रतिबिंब के समान है। तो द्वारका मथुरा में कृष्ण को ब्रज का ही स्मरण होता था। तो एक बार इतना स्मरण हो रहा था कि आंखों से अश्रु आ रहे थे और श्री राधा का नाम रट रहे थे और ऐसा दिव्य प्रेम का भगवान अनुभव कर रहे थे। वास्तव में ये प्रेम जो है शास्त्र में वर्णने की अनिर्वचनीय है, इसकी कोई तुलना नहीं दी जा सकती इस भौतिक प्रेम से। There is no comparison which can be made to the love of the Brajbasis. यहाँ तक वर्णन किया जाए कि अनंत देव भी अनंत काल से अनंत मुखों से जो ब्रज के प्रेम का वर्णन करने में पार नहीं हो पाते हैं। और इस प्रकार से एक समय की बात है कि श्री कृष्ण विरह का अनुभव कर रहे थे। जिस तरह से ब्रजवासी विरह का अनुभव करते थे, वहीं कृष्ण भी ब्रज और श्री राधा का विरह का अनुभव करते थे। और एक बार श्री राधा का नाम लेते लेते आंखों में आंसू आते आते भगवान श्री कृष्ण इतनी विरह वेदना बढ़ गई, ताप बढ़ गया कि मूर्छित हो गए, बेहोश हो गए। और उस समय आसपास कोई था नहीं, भगवान एकांत में थे और वहाँ पर भगवत प्रेरित श्री नारद जी वहाँ आ जाते हैं। नारद जी सब जगह पहुँच जाते हैं, नहीं उनके पास बिल्कुल दिव्य कनेक्शन है, कोई वीज़ा की ज़रूरत नहीं, कोई पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पासपोर्ट वीज़ा लेने के लिए। और सब जगह का मतलब अपना ही खुद का ही प्लेन है, तो कोई टेंशन नहीं, एयरलाइंस का भी कुछ नहीं। तो वहाँ नारद जी आए और नारद जी तो हमेशा है, नारद मुनि बजाए वीणा राधिका रमन नामे, तो भगवान श्री राधा और रमन का नाम गाते हुए घूमते रहते हैं सब जगह। और तब उनके मन में विचार आ रहा था कि भाई इस स्थिति में तो हमने कभी नहीं देखा, बेहोश हो गए हैं, क्या किया जाए, जल छिड़का जाए या किसी वैद्य को बुलाया जाए या करना क्या है। उसी समय उद्धव जी भी वहाँ आ जाते हैं। तो उद्धव जी को तो ऑलरेडी ब्रज के प्रेम का अनुभव था ही, और तो दोनों मिलके विचार करते हैं कि भाई अभी किया क्या जाए, कृष्ण यहाँ बेहोश पड़े हुए हैं, या जल लाया जाए या करना क्या है, व्हाट इज़ द मेडिसिन क्या है, या डॉक्टर को बुलाया जाए। और उद्धव जी ने कहा कि भाई मेरे को मालूम है, मैंने ब्रज का अनुभव किया है और ब्रज में मैंने देखा है गोपियों में सबसे सर्वोपरि राधा रानी है। नारद जी एक काम करो, कृष्ण के कान में जाके राधा रानी का नाम लो, उड़ जाएंगे कृष्ण, बेस्ट उपाय। और नारद जी कहने लगे, नारद जी भी सोचते हैं नहीं यार, अगर ऐसा करूँगा ना मैं तो वो राधा के भाव में ही वो थे और बेहोश हुए थे, और फिर से राधा का नाम लूँगा तो और भाव में आ जाएंगे और बोलेंगे मुझे तुरंत वृंदावन जाना है, और तो सही में तुरंत ब्रज चले जाएंगे और लौट के नहीं आएंगे तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो ये ऐसा द्वारका में जो सेवा इत्यादि है वो नहीं हो पाएगी। और तो, तो इसलिए क्या करें समझ में नहीं आ रहा है। नारद जी विचार कर रहे थे, यद गत्वा ना निवर्तन्ते, भगवान नहीं कहा अपने धाम से कोई लौट के नहीं आता, तो ब्रज चले जाएंगे तो लौट के नहीं आएंगे तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो फिर नारद जी बोले कि कुछ तो प्लान करते हैं। नारद जी कहते हैं कि आप उद्धव जी पहले भी गए हैं ब्रज, आप फिर से ब्रज जाइए और पहले लोगों को वहाँ पर सतर्क कर दीजिए। और हम यहाँ पर मैं दारुक को रेडी करता हूँ, दारुक भगवान के पर्सनल शॉफर ड्राइवर हैं, तो उनको मैं रेडी रखता हूँ। आप तब तक उद्धव जी आप ब्रज जाइए और वहाँ के लोगों को बोलिए कि खुश हो जाइए, आनंद में रहिए, और कृष्ण जब जाएंगे देख सब आनंद है तो फिर लौट कर आ जाएंगे। अगर कृष्ण पहले चले गए और उनकी विरह वेदना को देख लिया तो फिर बोलेंगे मैं यहीं रह जाता हूँ, नेचुरली लगेगा कि इतने उदास हैं मैं क्यों रहा, तो मैं इधर ही रुक जाता हूँ अभी। लेकिन अगर देखेंगे कि खुश हैं, आनंद में है, तो भगवान सोचे चलो थोड़े समय बिता के लौट आएंगे। ऐसा उनका प्लान था नारद जी का कि उद्धव जी आप जाइए। और उद्धव जी कहने लगे मैं पिछली बार गया था, ग्यारह महीने रहा, मैं तो उनको संतुष्ट नहीं कर पाया, मेरा तो बड़ा एक्सपीरियंस गड़बड़ रहा, मैं तो फेल हो गया था मिशन में, और मैं तो बोल के आया था कि मैं कृष्ण को भेज रहा हूँ, लेके आऊँगा, और अभी तक कृष्ण गए नहीं है, तो मेरी तो ऑलरेडी रेपुटेशन अभी ख़राब हो गई है ब्रज में, वापस गया तो फिर तो मेरा नाम खराब हो जाएगा पूरा, ये यार ये फिर से आ गया, फिर से आएंगे नहीं कृष्ण। तो इसलिए तो उद्धव जी पूरा विस्तार से बताते हैं कि भैया मैं गया और, और मैं नंद बाबा यशोदा मैया को क्या समझाता, और उनका और गोपियों को तो मैं कुछ समझा ही नहीं पाया, और गोपियां तो कहती थी कि ऊधो मन, तो मैंने गोपियों को कहा था कि मन कृष्ण में लगाओ, अरे वो गोपियां कहती थी कि भैया मैं, हमारा तो मन हमेशा कृष्ण में ही लगा रहता है और कुछ मन कहीं और जाता ही नहीं, तो हम करें क्या, हमारा तो हमारी समस्या, आप बोल रहे हो बस सब भक्तों की समस्या है कि मन कृष्ण में नहीं लगता। अभी गोपियां कह रही है हमारा मन कृष्ण से हटता नहीं है, हमारी ये समस्या है। उद्धव जी हमारा एक ही मन है, वो कृष्ण में लगा हुआ है, इसलिए हम कुछ घर का कार्य भी नहीं कर पा रहे हैं, कुछ कर ही नहीं पा रही हैं, हमारा तो पूरा जीवन अस्त व्यस्त हो गया है। ऊधो, सूरदास जी लिखते ऊधो मन ना भयो दस बीस, भैया एक ही मन है, वो कृष्ण चले गए, उनके साथ चला गया, तो हमारे और दस बीस मन तो है नहीं कि हम घर को संभालें और इसको संभालें और उसको संभालें, हमारा तो कुछ गति है नहीं। और तो उद्धव जी बता रहे थे नारद जी को कि भाई वास्तव में मैं उनको क्या बोलता, वास्तव में यही जो है जीवन की जो है भक्ति की पराकाष्ठा है कि कृष्ण के विरह में रोना, कृष्ण को पुकारना, और गोपियां वही तो कर रही थी, तो उनको मैं क्या कहता कि आप ये छोड़ दो, वो तो अल्टीमेट चीज ही कर रही थी, ब्रज का ही जो भाव है, विरह का जो भाव है, गोपियां उसी का अनुभव कर रही थी, तो मैं उनको क्या सिखाता। इस प्रकार से आ, मेरा जाना उचित नहीं रहेगा। नारद जी कुछ और विचार करते, उस समय बलराम जी वहां आ जाते हैं।
तो नारद जी बताते हैं कि भाई हमने आए, हम लोग तो ऐसे ही जा रहे थे, यहाँ देखा कृष्ण मूर्छित हैं, तो बलराम जी भी चिंतित हो गए और कि अभी तो बताया कि हमारा प्लान था कि उद्धव जी को भेज दें, लेकिन उद्धव जी तो मना कर रहे हैं, उन्होंने अपना कारण बताया है। तो बलराम जी आप जाएंगे क्या? नारद जी ने अभी नेक्स्ट ऑप्शन वही था कि बलराम जी सामने आप जाइए और ब्रजवासियों को थोड़ा खुश करिए, फिर कृष्ण को भेजेंगे। तो बलराम जी बोले नहीं, मेरा जाना तो और रिस्की है, मैं पिछली बार दो महीने गया था और मैं भी यही बोल के आया था कि कृष्ण आएंगे इसके बाद, तो कृष्ण अभी तक नहीं गए, तो अपना भी रेपुटेशन ठीक नहीं है, और, और मैं तो ब्रज में रहा हूँ, तो मैं खुद ही लौट कर नहीं आ पाऊंगा। अगर ब्रज का इतना, इतने वर्षों के पश्चात, इतने वर्षों का जो विरह की जो वेदना है, जो ब्रजवासियों की जो मैं देखूंगा, तो मैं भी लौट कर नहीं आ पाऊंगा, तो मेरा जाना ठीक नहीं है। उद्धव जी तो चलो बाहर के हैं, मैं तो और घर का आदमी अंदर रहा हूँ, तो मैं तो डेफिनेटली नहीं जा पाऊंगा इस समय। और उस समय भगवान द्वारा प्रेरित सुभद्रा महारानी भी उस स्थान पर आ जाती हैं और तो फिर सब मिलके कहते हैं, नारद जी और उद्धव जी और बलराम जी की सुभद्रा मैया ऐसा ऐसा स्थिति है, हम लोग राधा नाम से कृष्ण को उठा तो सकते हैं, लेकिन पहले थोड़ा ब्रज में जाके सेटिंग करके आ जाओ आप। तो सुभद्रा महारानी ब्रज जाने के लिए तो उत्सुक थी ही, ब्रज की कथा तो पिछली बार हमने चर्चा की थी, उन्होंने सुनी थी, तो बड़ी आनंदित थी जाने के लिए और कहने लगी कि भाई मैं तो इस स्त्री रूप में हूँ, इस शरीर में हूँ, तो और आसान होगा मेरे लिए गोपियों के साथ आदान प्रदान करना, उनको सांत्वना देना, और मुझ में श्रद्धा भी होगी उन लोगों को, तो मैं तो यशोदा मैया की गोद में भी जाके बैठ जाऊंगी और उनके वात्सल्य से उनको जो है करूँगी। तो बोले तो निर्णय हो गया कि सुभद्रा मैया के लिए रथ अरेंज किया जाए और वह ब्रजभूमि जाएंगी। बलराम जी कहने लगे उनकी भी इच्छा तो थी मन में ब्रज में जाने की, भगवान की तो हमेशा से इच्छा है ब्रज में जाने की। तो बलराम जी कहने लगे कि अगर सुभद्रा मैया जाएगी तो फिर मैं भी साथ में चल सकता हूँ, क्योंकि वो बात का कार्य करेगी, बात, बातें वो करेगी और मैं साथ में रहूँगा ब्रज में, मैं भी थोड़ा हेल्प कर दूंगा। इस प्रकार से बलराम जी भी तैयार हो गए। फिर सुभद्रा मैया कहने लगी कि मैं ब्रज गई और लेकिन हम बोलेंगे कि कृष्ण आने वाले हैं, लेकिन ब्रजवासी पूछेंगे कि भाई आप तीनों भाई बहन साथ में क्यों नहीं आए? नहीं, वो क्या बोलते हैं ना, कार पुलिंग कर लो पेट्रोल बच जाता। नहीं, यहाँ तो चलो घोड़े सबके अपने अपने रथ थे, इस साथ में आ जाते, आप तीनों अलग अलग क्यों आए? तो फिर आपस में चर्चा करते हैं कि कह देंगे कि कृष्ण तो राजा है, रास्ते में उनको आतिथ्य सत्कार के लिए इतने सारे लोग थे कि वो सब उसमें बिजी हो गए, हम लोग पहले पहुंच गए। तो सुभद्रा मैया बोले ठीक है मैं भी चलता हूँ, मैं चलती हूँ। बलराम जी बोलते ठीक है मैं अपने रथ पे पीछे से आता हूँ। और हालांकि शायद बलराम जी का जो ड्राइवर थे वो थोड़ा फास्ट चलाए तो वो पहले पहुंच गए वहाँ ब्रज में, और तुरंत फिर सुभद्रा महारानी भी पहुंच जाती हैं। तो जब ये निकल गए इधर तो द्वारका में वापस, अभी सीन तो वही है, उद्धव जी हैं, नारद जी हैं और कृष्ण वहाँ मूर्छित हैं।
तब अभी उद्धव जी कहते हैं, नारद जी अभी तो गाइए राधिका रमन में। तो तब नारद जी भगवान श्री कृष्ण के कान में जाके श्री राधा रमन राधा रमन, भगवान श्री राधा रानी के नाम लेते हैं और तुरंत भगवान वहाँ उठकर खड़े हो जाते हैं और त्रिभंग स्वरूप में खड़े हो जाते हैं। तो ये द्वारका में भगवान त्रिभंग रूप में नहीं खड़े होते हैं, ये केवल ब्रज का ही क्या बोलते हैं ना, प्रोप्राइटरी होता है ना, कुछ चीज़ें होती हैं कहीं के लिए बनी होती हैं। तो ये ब्रज का ही जो एक अंग है त्रिभंग स्वरूप भगवान का जो दर्शन। तो श्री कृष्ण वहाँ जब त्रिभंग रूप में खड़े हो जाते हैं और उद्धव जी और नारद जी को देखते हैं तो भगवान कहने लगते हैं कि हे नारद जी, हे उद्धव जी, आप लोग ब्रज में क्या कर रहे हैं? तो नारद जी और उद्धव जी बताते हैं ये ब्रज नहीं द्वारका में है। तो कृष्ण कहते हैं कि अरे मैं द्वारका में हूँ या द्वारका में हूँ और ब्रज का सपना देख रहा हूँ, या मैं वास्तव में ब्रज का हूँ और द्वारका का सपना देख रहा हूँ, ये बताइए कुछ, मेरे को कंफ्यूजन हो रही है। कई बार होता है ना, हम लोग कभी कभी डीप स्लीप में उठें तो समझ में नहीं आता हम हैं कहाँ। सबने अनुभव किया एकदम गहरी नींद में उठने के बाद तो कृष्ण राधा रानी के चिंतन में और ब्रज के चिंतन में इस तरह से उस विरह वेदना में मूर्छित थे कि जब उठे तो भी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं वृंदावन में हूँ और देख रहे हैं कि मेरी बांसुरी कहाँ है और मोर पंख नहीं है, तो शायद मैं द्वारका में हूँ। फिर नारद मुनि समझाते हैं कि वास्तव में आप इधर ही हैं, द्वारका में ही हैं। तो फिर कृष्ण बताते हैं कि मेरी तो ब्रज के जाने की बड़ी तीव्र इच्छा है, तो ऑलरेडी प्लान तो रेडी था ही। तो बोले कि कोई बात नहीं, उद्धव जी कहते हैं दारुक जी तो रेडी हैं आपके, चलिए रथ पर, क्योंकि अभी मालूम था नारद जी और उद्धव जी को कि भाई हमारे दो एजेंट्स पहले पहुंच चुके हैं, वो पूरी संभाल लेंगे ब्रज को, तो इसलिए वह तो कृष्ण जो हैं उस समय भागते हुए जा रहे हैं कि, लेकिन श्री राधा प्रेम और उस भाव में ब्रज के प्रेम से इतने वो क्या बोलते हैं एब्जॉर्ब थे पूरे कि वो ठीक से चल भी नहीं पा रहे थे, दौड़ते हुए जा रहे थे। श्रील गौर गोविंद महाराज वर्णन करते हैं कि श्री कृष्ण उस समय राधा रस मदिरा मत विग्रह के रूप में थे। राधा रस मदिरा जो है श्री राधा रानी का जो रस मदिरा, मतलब वो एक्चुअल वाली मदिरा नहीं, वो राधा रस की मदिरा में मत थे, इसलिए वो चल भी नहीं पा रहे थे। तो उस भाव में कभी लड़खड़ाते तो एक साइड से उद्धव जी संभाल रहे थे, एक साइड से नारद मुनि संभाल रहे थे। तो इस प्रकार से आचार्यगण वर्णन करते हैं कि उसी भाव में श्री जगन्नाथ पुरी में जब भगवान जगन्नाथ बलभद्र जगन्नाथ जी जब रथ पर आने लगते हैं, जो पहुंडी विजय होता है, तो उसी प्रकार से बिल्कुल उद मद मस्त होके कभी ऐसे गिरते हैं, कभी ऐसे गिरते हैं। तो जो लोग गए हैं जगन्नाथपुरी में उन्होंने दर्शन किया होगा, या फिर जो लोग जब ऑनलाइन देखें, आजकल तो रथ यात्रा लाइव आती है तो आप लोग देख सकते हैं, या फिर इस बार मंगलवार के दिन राधा रास बिहारी में भी है और मीरा रोड में भी है, तो जहाँ संभव हो सके भक्त लोग जाकर रथ यात्रा में भाग ले सकते हैं। बट यह भाव से श्री कृष्ण राधा रस मदिर मत विग्रह के रूप में जो है भाव में उद्धव जी लेके जा रहे थे। और जैसे ही बैठे भगवान श्री कृष्ण ने दारुक को कहा कि दारुक जी फुल स्पीड से चलाइए, बिल्कुल क्या बोलते हैं जो है वायु की गति से। दारुक जी तो बोले कि आप वायु की गति नहीं, हम तो मन की गति से चलेंगे और फास्ट। तो दारुक जी तो भगवान के प्रिय जो है ड्राइवर हैं, तो बिल्कुल भगवान के हृदय की बात को जानते हैं। और तो ये तो हो गया द्वारका का सीन। अभी वृंदावन में क्या हो रहा था उससे, तो ये वृंदावन में उस समय श्री बलराम जी और सुभद्रा जी, तो जैसे मैंने पहले कथा आरंभ से पहले कहा था कि ये बड़ा ही उच्च कोटि का विषय है, हमारी योग्यता नहीं, लेकिन हम केवल उसको दोहरा रहे हैं। यदि कोई किसी को समझ ना आए कोई तो उसको कोई बात नहीं है इस विषय पे ज़्यादा, क्योंकि ये बड़ा ही गंभीर और बड़ा ही गुह्य विषय है जिस पे हम चर्चा कर रहे हैं, लेकिन जगन्नाथ जी की प्रसन्नता के लिए। तो यहाँ पर बलराम जी और सुभद्रा जी वृंदावन में निधिवन के पास पहुँचते हैं और वहाँ पर जब वे आते हैं तो देखते हैं कि सब ब्रजवासी वहाँ एकत्रित हैं और बहुत ज़ोर ज़ोर से रुदन, रोने की आवाज़ आ रही है। और जब श्री बलराम जी और सुभद्रा जी जब वहाँ पर पास में आते हैं तो वो देखते हैं इस लीला में कि राधा रानी जो हैं ब्रजरज में लेटी हुई हैं और ब्रजवासी सब उनके पास हैं और ऐसा प्रतीत हो रहा है कि श्री कृष्ण के विरह वेदना में उनका इतना ताप बढ़ गया है कि ऐसा प्रतीत हो रहा था कि श्री राधा रानी इस भौतिक लीला को विश्राम कर आध्यात्मिक जगत में जा रही हैं। तो सब ब्रजवासी जो है क्रंदन कर रहे थे, रो रहे थे और श्री राधा रानी जी का जो दिव्य मुखारबिंद और सिर था श्री ललिता जी के हाथों में था। विशाखा सखी श्री राधा रानी के कानों में कृष्ण के नामों का उच्चारण कर रही थी। चित्रा सखी जो है उनको चामर डुला रही थी और रंग देवी और सुदेवी राधा रानी की ये जो सखियां हैं उनके चरण कमलों को जो है मसाज कर रही थी, चरण को दबा रही थी। और इंदुलेखा देवी जो है रुई को लेकर उनके कानों में लगाई थी कि प्राण वायु चल रहे हैं कि नहीं। और चंपकलता सखी जो है इस ताप को कम करने के लिए चंदन श्री राधा रानी के जो है दिव्य शरीर पर लगा रही थी। और बलराम जी और सुभद्रा जी ने जब इस परिस्थिति को देखा तो इस ब्रज के प्रेम को, इस ब्रज की प्रेम की पराकाष्ठा की जो मूर्ति श्री राधा रानी के इस विरह के रूप को देखा तो उनके भी जो है आँखों से अश्रु धारा हो रही है, स्वेद हो रहा है और पूरे चौंक गए हैं। और इस लीला के समय, उस समय वहाँ पर जो है अभिमन्यु जी, जो कि राधा रानी के तथाकथित इस भौम लीला में जो उनके पति हैं, वह वहाँ पर आते हैं और श्री राधा रानी को प्रणाम करते हैं और उनके चरण रज को अपने सिर पर धारण करते हैं और सब ब्रजवासियों के समक्ष अभिमन्यु जी वहाँ पर कहते हैं कि वास्तव में आप सबके समक्ष मैं एक सत्य प्रकट करना चाहता हूँ कि मैं वास्तव में कात्यायनी देवी का बहुत बड़ा भक्त हूँ और कात्यायनी देवी ही वास्तव में पौर्णमासी के रूप में सी ब्रज भूमि में विराजमान है और उन्हीं के आदेश जो कि वृंदा देवी के आदेशों को पालन कर रही हैं, उनके आदेश के अनुसार ही मैंने श्री राधा रानी से विवाह किया और आज तक मैंने उनको स्पर्श भी नहीं किया और मुझे आज्ञा दी गई थी कि आप श्री राधा को कृष्ण से मिलने से रोकिए, ये आपकी सेवा है। तो यह पूर्णमासी के कहने पर मैं इस सेवा में संलग्न था और कहते हैं कि जिस प्रकार से एक हाथी जब चलता है या दौड़ता है तो उसकी शक्ति प्रदर्शित होती है, समझ में आता है कि हाथी बहुत शक्तिशाली है। लेकिन मान लीजिए अभिमन्यु जी बता रहे हैं कि उस हाथी के पैर को लोहे की चेन से बाँध दिया जाए, संगली से बाँध दिया जाए और उसको वो तोड़ के भागे, तो समझ में आता है वास्तव में अरे बाप रे, सच में इतना शक्तिशाली है। तो बोले इस प्रेम की पराकाष्ठा को प्रस्तुत करने के लिए ही मुझे ये कहा गया था कि आप रोको। और तब श्री राधा रानी जब सब बंधनों को तोड़कर श्री कृष्ण की ओर जाएंगी तब उनकी प्रेम की पराकाष्ठा स्पष्ट होगी। इस हेतु से ही पौर्णमासी ने, कात्यायनी देवी ने मुझे ये आज्ञा दिया था। और अभिमन्यु जी कहते हैं कि वास्तव में जो राधा रानी मेरे साथ रह रही थी वह छाया राधा थी। जिस प्रकार से जब रावण ने सीता मैया को अपहरण किया था, वह ओरिजिनल सीता नहीं थी, वह छाया सीता थी। ओरिजिनल वाली सीता जो थी वह अग्निदेव ने स्वीकार कर लिया था, अपने पास ले लिया था। उसी प्रकार से छाया सीता के साथ मैं, छाया राधा रानी के साथ मैं रह रहा था। और आज मैं आप सबके समक्ष, इस ब्रजवासियों के समक्ष इस सत्य को प्रकाशित करना चाहता हूँ। तो इस प्रकार से अभिमन्यु जी ने कहा। और उसके पश्चात अभिमन्यु जी जब वहाँ प्रणाम किए तब कुटिला जी भी आ गई। कुटिला जी को जानते हैं उस लीला में अभिमन्यु जी की बहन और श्री राधा रानी की ननद, ननद बोलते हैं, तो ननद और उनका भी रिश्ता बड़ा विशेष रिश्ता था। और वह भी आती हैं और राधा रानी को प्रणाम करती हैं, उनके चरण की रज को लेकर अपने जो है माथे में लगाती हैं, जहाँ सिंदूर लगाते हैं। और कहे कुटिला जी कहते हैं कि मेरा भी यही सेवा था कि हर स्थिति में हर जगह से क्या है ना, जैसे कि उदाहरण देती हैं कि जैसे कोई एक ज्वेल्स का यानी हीरे इत्यादि का कोई महल बना हो और उसमें कोई छेद ढूंढे चींटी, चींटी कहीं ना कहीं छेद ढूंढ ही लेती है। तो बोले मेरा भी सेवा उस चींटी की तरह था कि कितने भी विशाल महल क्यों ना हो उसमें कोई छेद ढूंढ लेना। उसी प्रकार से मेरा राधा रानी का चरित्र इतना पवित्र है और सर्वोपरि है, लेकिन मेरी ये सेवा थी कि उसमें किसी न तरह से बाह्य रूप से कोई छिद्र या कोई दोष दो, उसको देखना और उसको प्रचारित करना, उसका प्रसार करना, यह मेरी सेवा दी गई थी। लेकिन कहती हैं कि मैं एक कथा जो बताती हूँ ब्रजवासियों को बता रही कि आप लोगों ने, कुछ लोगों ने सुना होगा, ब्रजवासियों को कह रही हैं कि कुछ लोगों को मालूम नहीं होगा ये स्टोरी, तो कहती है मैं आज वह कहानी जो कथा हमारी कुछ वर्ष पूर्व घटी थी वो मैं बताना चाहती हूँ कि एक बार की बात है कि कृष्ण को बहुत फीवर हुआ था और तब उनके जो वैद्य जी आए थे तो उन्होंने कहा कि डोलो 650 दे दो। नहीं नहीं ऐसा नहीं कहा, नहीं थोड़ा सा जगाने के लिए भक्तों को। तो उन्होंने कहा कि जो वैद्य जी ने कहा कि कृष्ण का ताप इतना बढ़ गया है, इन्हें श्री जमुना जल लाकर जब डाला जाएगा इनके सिर पर तब यह ताप ठीक हो जाएगा। लेकिन एक थोड़ा सा एक वो एस्टरिक मार्क है, एक नियम है, एक कंडीशन है कि वो जल ऐसे पात्र में लाना है जिसमें 100 छेद हों। तो नॉर्मल बड़ा सिंपल सा बड़ा सा एक पात्र बना देंगे, लेकिन एक और है कि उसमें से एक बूंद पानी गिरना नहीं चाहिए। तो बड़ा विचित्र है नहीं, बड़ा पात्र है जिसमें 100 छेद हैं और यमुना जी से जल लेके आना है जहाँ कृष्ण हैं नंद भवन तक, लेकिन पानी की एक बूंद नहीं गिरनी चाहिए। ये भी वैद्यराज ने भी पता नहीं कहाँ से पढ़ा होगा और ये क्या ट्रीटमेंट होगा, कुछ तो होगा उनका जो भी आयुर्वेद विज्ञान या जो भी दिव्य विज्ञान जो वैद्यराज जी का होगा, भगवान की लीलाएं हैं तो। लेकिन उन्होंने कहा, वैद्य जी ने कहा कि, तो सबने पूछा भाई ये कैसे संभव है? बोले जो सबसे निष्ठावान पतिव्रता स्त्री है यदि वो इस पात्र को लेके जाएगी तो वो ही कर पाएगी। क्योंकि काफ़ी लोग तो मना ही कर दिए होंगे, बट कुछ लोगों ने प्रयास किया। तो कुटिला जी कहते हैं कि मैंने भी प्रयास किया था, लेकिन जल नहीं पहुँच पाया। लेकिन केवल श्री राधा रानी जब उस पात्र को लेके आई, श्री जमुना जी का जल जब भरा तो एक बूंद भी वहाँ नहीं गिरी और कृष्ण को वह जल दे पाई। इसलिए कुटिला जी सबको कहते हैं कि इसलिए हम सबको वास्तव में श्री राधा रानी की पूजा अर्चना करनी चाहिए ब्रज में। और ये जब चर्चा चल रही थी तो वहाँ पर चंद्रावली सखी, जो कि भगवान श्री कृष्ण राधा रानी की लीलाओं में एक क्या बोलते हैं ना, ऑपोजिट गैंग की हैं। गैंग, अभी इसको हिंदी में कैसे बताएं, ऑपोजिट पार्टी, ऑपोजिट पक्ष की हैं, दूसरे पक्ष की हैं। तो वह आती हैं, श्री राधा रानी को प्रणाम करती हैं, उनके रज को अपने मस्तक पर धारण करती हैं। कहती हैं, चंद्रावली सखी भी कहती हैं कि कृष्ण कई बार मेरे पास आया करते थे, लेकिन वो जब भी आते थे तो वही कहा करते थे कि कृष्ण कि मैं जहाँ भी देखता हूँ मुझे श्री राधा ही दिखाई देती हैं और उनमें, उन्हें मेरे मुख में भी राधा का ही चेहरा दिखाई देता था, इसलिए वो मेरे पास आते थे। और जब कुछ समय के पश्चात उनको लगता था कि ये तो राधा नहीं कुछ कोई और है, तो वो मुझे छोड़कर चला जाया करते थे। मेरे साथ रहते हुए भी वो राधा का ही स्मरण करते थे। तो इस प्रकार से जो है वो राधा रानी की महिमा का वर्णन करती हैं। और तब दारुक प्रभु भी हमारे भगवान श्री कृष्ण को लेकर वहाँ आ जाते हैं निधिवन में। और जब कृष्ण जब देखते हैं इस लीला को, राधा रानी वहाँ पर जो है लेटी हुई हैं, तो वह भी जो है उसको देखकर ही भगवान वहाँ मूर्छित हो जाते हैं। और अभी तो राधा रानी एक तो उधर लेटी हुई हैं, इधर कृष्ण भी आके मूर्छित हो गए, तो और कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन हो गया। लेकिन विशाखा सखी जो कि कृष्ण नाम ले रही थी राधा रानी के कानों में, उन्होंने कहा कि कृष्ण आ गए। तो यह सुनते ही राधा रानी उठकर बैठ जाती हैं, कृष्ण आ गए। और वहाँ फिर अभी अभी दूसरा प्रश्न आ गया, अभी कृष्ण मूर्छित हो गए, अभी क्या किया जाए? एक वो द्वारका से उनको उठा के भेजा था यहाँ वृंदावन में, वृंदावन में भी आके मूर्छित हो गए। तब राधा रानी ललिता सखी को कहते हैं कि ऐसा व्यवस्था की जाए कि ये जो ब्रज की स्वच्छ वायु है, यदि वह मेरे शरीर को स्पर्श कर कर श्री कृष्ण को स्पर्श करेगी तो कृष्ण अपने आप राधा रानी के जो है उसको के भाव को, अपने मेरी मेरी प्रेजेंस को समझ कर जो है तुरंत वहीं उठ जाएंगे। और विशाखा सखी को कहा कि आप मेरा नाम कृष्ण के कान में लीजिए। बस ये दो चीज़ करे और कृष्ण वहाँ पर खड़े हो गए और दोनों का जो दिव्य मिलन हुआ अनेकों अनेकों वर्षों के जो विरह के पश्चात वो मतलब अनिर्वचनीय है, उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। और ऐसा वर्णन किया जाता है जब आपस में चर्चा कर रहे हैं तो कृष्ण कहते हैं कि वास्तव में ऐसा लगता है कि द्वारका और मथुरा एक बुरे सपने के समान था। <laughs> वास्तव में मैं ब्रज ही मेरा जो है निज धाम, निज घर, निज प्रेम जो है ब्रज में ही है। और ये सब करते करते जो है सुबह का बेला हो गया था और सब लोग जो है ब्रजवासी जब राधा रानी की महिमा जब सबने सुनी, सब सब ब्रजवासी मिलके राधा रानी और कृष्ण की जो है आरती करते हैं। तो मंगल आरती जो है भगवान की वहाँ पर जो है निधिवन में चार बजे सब ललिता सखी आरती करती हैं, विशाखा मत सखी गाती हैं, सब नृत्य करते हैं। और यही वास्तव में मंगल आरती है, श्री राधा और कृष्ण का विरह के पश्चात मिलन। और कृष्ण राधा रानी से क्षमा चाहते हैं कि मैं सेवा के हेतु मुझे जाना पड़ा, लेकिन आज यदि आप कुछ मांगना चाहती है तो मुझे मांग लीजिए, क्षमा करिए। तो राधा रानी कहती हैं कि यह जो विरह का जो भाव है जो आपने अनुभव किया और मैं यहाँ जो अनुभव कर रही थी, आप जो वहाँ अनुभव कर रहे थे, यह भाव सब जीव इस भाव का अनुभव कर सकें। तो तब भगवान श्री कृष्ण कहते कि मैं ये आपको वचन देता हूँ कि मैं जगन्नाथ के रूप में प्रकट होऊंगा और इस जो विरह के जो भाव जो मैं अनुभव किया उस भाव में मैं जगन्नाथ के रूप में प्रकट होऊंगा और आपके भाव को लेकर मैं श्री चैतन्य महाप्रभु के रूप में अवतरित होऊंगा और आपको मैं उस रथ यात्रा के समय यह लीला को हम करेंगे कि मैं आपको द्वारका से ब्रज की ओर खींच कर लेके जा रहा हूँ। तो द्वार जो श्री मंदिर है जहाँ पर श्री जगन्नाथ जी रहते हैं वो द्वारका के जो है समान है और गुंडीचा मंदिर जो है वो वृंदावन के समान है। तो वहाँ पर जो है रथ यात्रा का आरंभ इस लीला के माध्यम से हुआ, जहाँ बलराम जी प्रथम पहुंचे, फिर सुभद्रा मैया और फिर श्री कृष्ण पहुंचते हैं। तो बड़ा ये सुंदर जो है भाव प्रकट होता है इस लीला के माध्यम से। हालांकि हमारी इच्छा थी कि हम गुंडीचा मार्जन के विषय में चर्चा करें, लेकिन समय को, मर्यादा को ध्यान रखते हुए हम कथा को यहीं विराम देंगे। लेकिन एक बात कि ये ब्रज का जो भाव है, जो भगवान को प्रिय है, उसका मूलभूत जो उसका जो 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 क्या बोलते हैं बेसिस जो है, वो है कि जीवन का उद्देश्य जो हमने आरंभ किया था, जिससे कि कृष्ण को प्रसन्न करना, गुरु को प्रसन्न करना, ये है वास्तव में जो क्या है धरोहर है ब्रज प्रेम की।
पूर्ण जीवन किस प्रकार से हमारा यापन हो, व्यतीत हो कि हम श्री हरि, श्री कृष्ण, श्री गुरु और वैष्णवों को प्रसन्न करने में अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। जितने डिग्री तक, जितने अनुपात में हम अपने जीवन को इसके साथ जोड़ लेंगे कि हमारा जीवन कितने प्रतिशत कृष्ण और गुरु वैष्णवों को प्रसन्न करने में लगा हुआ है, उतने अनुपात में हम ब्रज के भाव का अनुभव और समझ पाएंगे। तो इस और इस कलयुग में जो इस गुंडीचा मार्जन का जो मुख्य संदेश श्री महाप्रभु देना चाहते हैं वो यही है कि भगवान नाम के माध्यम से हम यदि हमें भगवान को, कृष्ण को अपने हृदय में देखना है तो इस हृदय को स्वच्छ बनाना है एकदम। और वह कलयुग में नियमित रूप से भगवान नाम के माध्यम से, हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम कलौ नास्ति एव नास्ति एव गतिर अन्यथा, कि केवल इस भगवान नाम के नियमित रूप से उच्चारण से हमारा हृदय धीरे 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 शुद्धिकरण होता रहेगा और हमारा जीवन का जो कंपस है, जो दिशा है, वह ब्रज की ओर मुड़ती रहेगी। लेकिन उसके लिए ये अनिवार्य है कि हम सब नियमित रूप से इस महामंत्र का प्रतिदिन इसका पाठ करें। तो वास्तव में हम सबके लिए ही जो है रथ यात्रा का प्रमुख संदेश यही है कि हम भगवान को अपने हृदय में आमंत्रित करना चाहते हैं, उसके लिए उसे हमें शुद्ध बनाना पड़ेगा, पवित्र बनाना पड़ेगा। उन काम, क्रोध, लोभ, मोह, मत्सर्य जो हमारे सबके हृदय में बैठा है उसको भगाना पड़ेगा। और उसका एकमात्र जो है झाड़ू लगाने का जो उपाय है वो भगवान नाम ही है इस कलयुग में। तो हम सबको यह प्रयास करना है कि हम भगवान जगन्नाथ जी से प्रार्थना करें कि हम आपकी प्रसन्नता के लिए, आपको हृदय में विराजमान करने के लिए इस कलुषित मन में थोड़ा सा साफ कर सकें भगवान नाम के माध्यम से, और आपको वहाँ विराजमान करें और दिव्य ब्रज का जो आनंद है उसको हम प्राप्त कर सकें। हरे कृष्ण। श्री श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा महारानी की, श्रील प्रभुपाद की। हरे कृष्ण।